दोस्तों, सर्दी के मौसम में तरह तरह की सीजनल वेजिटेबल्स मार्केट में आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं, जिन्हें हम अपने खाने में शामिल करते हैं। कुछ सब्जियां बनाकर, कुछ अचार बनाकर इनका आनंद लिया जा सकता है। ऐसे ही एक अचार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, इंस्टेंट गाजर मूली और हरी मिर्च का अचार। नमस्कार दोस्तों, TANUVEGKITCHEN में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रेसिपी देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, रेसिपी को पूरा देखिएगा। गाजर और मूली का इंस्टेंट अचार बनाने के लिए सबसे पहले गाजर और मूली को साफ पानी से दो तीन बार धो लेंगे, उसकी मिट्टी अलग कर देंगे और एक कॉटन के कपड़े से पोंछकर पानी सुखा लेंगे। इस तरह से चाकू से छील लेना है और छोटे टुकड़ों में काट लेना है। मैंने यहाँ लंबे लंबे छोटे पीस बनाए हैं, आप कोई भी मनपसंद आकार में काट कर अचार तैयार कर सकते हैं। मूली कटकर तैयार हो गई। इसी तरह से गाजर को भी छोटे टुकड़ों में काट लेना है। बीच का ये पीला भाग अलग कर देना है क्योंकि इसका स्वाद अच्छा नहीं आता है। गाजर के भी लंबे लंबे टुकड़े काट कर रख लिए हैं। इसी तरह से हरी मिर्ची के दोनों किनारे अलग करके और दो टुकड़े बना लेना है या बीच में से चीरा लगा देना है। ये 10 से 20 हरी मिर्ची हैं। दोस्तों, रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। एक कढ़ाई गरम करके उसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाल देना है। सरसों के तेल से बनाएंगे अचार। सरसों का तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब उसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच मेथी दाना डालकर सुनहरा होने तक फ्राई कर लेना है। अब आठ से दस कटी हुई मिर्ची ऐड कर देना है। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच नमक, दो चम्मच पिसी हुई राई डाल देना है। क्योंकि तेल गरम है उसमें राई अच्छे से सिक जाएगी, इसलिए मसालों को पहले से रोस्ट नहीं किया है। अब इसमें कटी हुई गाजर, मूली डालकर एक स्पैचुला से अच्छे से मिक्स करेंगे। जब सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, गाजर मूली पर अच्छे से लग जाएंगे, तब तक धीमी आंच करके सौटे करते रहना है। तीन से चार मिनट धीमी आंच पर इस तरह लगातार चलाते हुए मूली, गाजर और हरी मिर्ची थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगी। फ्लेम ऑफ करेंगे। अचार बनकर तैयार है। ठंडा करके किसी कांच के जार में स्टोर करके रख लेंगे। दो दिन में ये अचार खाने के लिए तैयार हो जाएगा बिना धूप दिखाए। दोस्तों, मूली, गाजर, हरी मिर्च के इस अचार को अब आप पूरी पराठे से या दाल चावल से एंजॉय कर सकते हैं। तो है ना कितना आसान इंस्टेंट गाजर मूली हरी मिर्च का अचार। आप भी ट्राई करिए इस अचार को और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। कमेंट्स करके अपने सजेशन ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों, अचार बनाने की और भी आसान Recipes मेरे चैनल पर मिल जाएंगी। Please subscribe my channel, bell icon को प्रेस करिएगा जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। रेसिपी अच्छी लगी है तो शेयर ज़रूर करिएगा। एक और नई रेसिपी कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखते रहिए TANUVEGKITCHEN।
Thanks for watching.